Hi everyone, this is Laxman Kumar, welcome to modern study centre. जैसा कि आप लोग को है कि पहले मैं एक Physics का आ, Physics का है कि ऑलरेडी कुछ मॉडल सेट में करवा चुका हूँ, जो क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन है, और ये आपके सामने आज भी एक सेट लेकर के आया हूँ जिसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ इंपॉर्टेंट और बच गया था जिसको हमने इस मॉडल सेट में करवा दिया। ऐसा भी हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन रिपीटेड भी हो सकते हैं, लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 24 में जो एग्ज़ाम देने वाले स्टूडेंट है उनके लिए बेहतर ऑप्शन है कि यहाँ से इस वीडियो को देख करके इस मॉडल सेट को आ, आ, पढ़ करके अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। तो आते हैं एक एक कर करके सारे क्वेश्चन को, क्वेश्चन का सॉल्यूशन मैं करवाते जा रहा हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे आते हैं। बाबू फर्स्ट क्वेश्चन सामने है, किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है बाबू? विद्युत क्षेत्र तीव्रता होती है एफ अपॉन क्यू नॉट होती है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता E equal to F upon Q naught, और यूनिट होता है newton per coulomb, either volt per metre होता है। Dimensional formula M L T minus two, T minus three A minus, A minus one होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, आवेश का पृष्ठ घनत्व होता है। आवेश का पृष्ठ घनत्व होता है sigma equal to Q upon A, charge per unit area. Charge per unit क्या होता है, एरिया क्या होता है। अब देखो क्यू अपॉन एल क्या होता है, यह होता है रैखीय आवेश घनत्व। क्यू अपॉन वी क्या होता है, आयतन आवेश घनत्व होता है। ये रिलेशन नहीं है ये, तो कौन कौन सा, ये तीनों, ये वाला आपका क्या रैखीय आवेश घनत्व है और ये आपका आयतन आवेश घनत्व है, लेकिन पूछा पृष्ठ आवेश घनत्व, आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर आते हैं। गोलीय संधारित्र की धारिता होती है, गोलीय संधारित्र की धारिता होती है C equal to four pi epsilon naught small R capital R upon small R minus capital R. ये आपका है गोलीय संधारित्र में सकेंद्रीय हो, सकेंद्रीय का मतलब है दो वृत्त बनेगा, दो वृत्त बनेगा जिसका सेंटर एक ही होगा, और आर स्मॉल और कैपिटल आर त्रिज्या है, क्या है, सकेंद्रीय वृत्त की कंसेंट्रिक सर्किल की क्या है आपका त्रिज्या है। तो C equal to four pi epsilon naught small R into capital R upon में R small R minus capital R हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कह रहा वन म्यू टू के बराबर होता है, देखो टू वाला रहेगा तो ये ऊपर चला जाएगा, mu two upon mu one इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, Mu two upon mu one. अब है रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब। रेटिना होता कहाँ पर है बाबू? तो रेटिना ह्यूमन आई का, मानव नेत्र का वह भाग है जहाँ पर प्रतिबिंब बनता है। तो प्रतिबिंब कैसा बनता है? प्रतिबिंब बनता है वास्तविक एवं उल्टा बनता है। कैसा बनता है बाबू? वास्तविक एवं उल्टा बनता है। लेकिन हम लोग देख पाते हैं ह्यूमन मेमोरी के कारण, मानव मस्तिष्क के कारण, उसकी मानव मस्तिष्क की क्षमता है कि हम लोग सीधा देखते हैं और काल्पनिक देखते हैं, लेकिन रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है वास्तविक एवं उल्टा बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके सामने है, खगोलीय दूरबीन की आवर्धन क्षमता होती है। जल्दी से आप लोग फटाफट कमेंट भी करिए कि क्या इसका आंसर होगा। खगोलीय दूरबीन की आवर्धन क्षमता होती है तो ये होती है minus of F O upon F E, minus of क्या होगी, F O upon F E होती है। और खगोलीय दूरबीन में नली की लंबाई होती है F O plus F E. F O क्या है? एफ ओ है दूरदर्शक, दूरदर्शी लेंस की फोकस दूरी, और एफ ई है नेत्रिका लेंस की फोकस दूरी है। अगला है निम्नलिखित में कौन इंद्रधनुष के निर्माण का कारण है? इंद्रधनुष के निर्माण में क्या होता है बाबू? प्रकीर्णन होता है कि नहीं, विवर्तन होता है कि नहीं, वर्ण विक्षेपण होता है कि नहीं, अपवर्तन होता है कि नहीं? तो यहाँ पर कौन सा घटना होगा? यहाँ पर अपवर्तन भी होता है। अपवर्तन और किसके कारण? पूर्ण आंतरिक प्रवर्तन। अपवर्तन और पूर्ण आंतरिक प्रवर्तन की घटना के कारण इंद्रधनुष का निर्माण होता है। और ध्यान दें कि प्राथमिक इंद्रधनुष में एक बार अपवर्तन और एक बार पूर्ण अपवर्तन, पूर्ण, आ, पूर्ण आंतरिक प्रवर्तन होगा। द्वितीयक इंद्रधनुष में दो बार अपवर्तन और दो बार पूर्ण आंतरिक प्रवर्तन की घटना होती है। प्राथमिक इंद्रधनुष सबसे ज्यादा चमकीला होगा और द्वितीयक इंद्रधनुष धुंधला होगा। प्राथमिक इंद्रधनुष में लाल रंग ऊपर और बैगनी रंग सबसे नीचे होगी और द्वितीयक इंद्रधनुष में बैगनी रंग सबसे ऊपर, लाल रंग सबसे नीचे होगा। तो ये भी पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। निम्नलिखित में छोटे चुंबक के लिए कौन सही है? तो देखो छोटे चुंबक के लिए ध्यान देना, अक्षीय बी अक्षीय होता है बाबू, अक्ष पर का चुंबकीय क्षेत्र निरक्षीय पर का दुगुना होता है। बी अक्षीय equal to two into B निरक्षीय हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में दोलनशील चुंबक के लिए आवर्तकाल का फॉर्मूला क्या होता है? आवर्तकाल टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है बाबू, टाइम पीरियड का फॉर्मूला ध्यान देना यहाँ पर, टाइम पीरियड का फॉर्मूला यहाँ पर ऑप्शन नंबर इसका क्या कर लेना बाबू, ऑप्शन नंबर यहाँ पर इसका ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट हो जाएगा बी करेक्ट होगा इसका, क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। T equal to two pi root under I upon I upon I upon M B H. I क्या है, आई क्या है आपका, तो आई आपका हो गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया, क्या हो गया यहाँ से मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो गया। और बी क्या है यहाँ पर magnetic field, sorry magnetic field Magnetic dipole moment, sorry magnetic dipole moment हो गया। क्या हो गया? मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट हो गया, ठीक है। और यहाँ पर B क्या है आपका? मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी है या मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है, ठीक है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में कौन सा संबंध पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र बीएच और चुंबकीय सुई की आवृत्ति के लिए निम्नलिखित में कौन सही है? तो आवृत्ति डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है एन ए, इसका स्क्वायर कर दोगे या फिर एन प्रोपोर्शनल टू होता है रूट अंडर बी एच होगा। तो जब रूट हटाएँगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? स्क्वायर आ जाएगा। N square directly proportional to B H. N क्या है? टाइम पीरियड, और बी एच है आपका मैग्नेटिक फील्ड ऑफ अर्थ। निम्नलिखित में कौन टेंजेंट नियम का पालन करता है? टेंजेंट, टेंजेंट के लिए कौन सा सही है? तो टेंजेंट के लिए क्या कौन सा सही है? टेंजेंट के लिए निम्नलिखित में कौन सा सही है ये देखना है यहां से। तो B equal to V H tan theta, B equal to क्या हो जाएगा? बी एच टेन थीटा हो जाएगा। V equal to क्या हो जाएगा? बी एच टेन थीटा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपेक्षिक चुंबकशीलता, आपेक्षिक चुंबकशीलता किसके बराबर होता है? तो देखो आपेक्षिक जिसको म्यू आर से रिप्रेजेंट करते हैं, mu R equal to mu upon mu naught, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। म्यू क्या है? माध्यम की चुंबकशीलता, अब म्यू नॉट क्या है? निर्वात की चुंबकशीलता। म्यू नॉट का value four pi ten to the power minus seven newton per ampere square होता है, और म्यू आर का वैल्यू एयर के लिए क्या रहेगा? वन रहेगा। ये आपको ध्यान देना है। निम्नलिखित में कौन सा संबंध सही है? तो याद रखना है B equal to B H square plus B V square, ये ध्यान में रखना है, ये सही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंग की चाल के लिए सही है? चुंबकीय तरंग की चाल, चाल कैसे निकालते हैं बाबू? तो चाल बोले तो स्पीड कैसे निकालेंगे? यहाँ पर C equal to one upon root under mu naught epsilon. Mu naught क्या है? निर्वात की चुंबकशीलता, एप्सिलॉन नॉट क्या है? तो ये आपका विद्युतशीलता है। ये म्यू नॉट का वैल्यू होता है four pi ten to the power minus seven newton per ampere square, और इसका वैल्यू होता है eight point eight five ten to the power minus twelve coulomb square per newton per metre square. याद रखना यहाँ से, ये यहाँ से म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट ये पोर्शन काफी इंपॉर्टेंट है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। 15 नंबर क्वेश्चन है, चार डायोप्टर क्षमता वाले लेंस की फोकस दूरी। देखो ये पावर दिया है, फोकस पूछ रहा है, पावर फोकस एक दूसरे का अपोजिट होता है, तो एक बट्टे चार करेंगे बाबू, एक बट्टे चार करेंगे तो जीरो पॉइंट टू फाइव, और यहाँ डायोप्टर एस आई में है तो ये मीटर में हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन वर्ण विक्षेपण के लिए सही है? वर्ण विक्षेपण के लिए ओमेगा इक्वल टू होता है Mu V minus mu R, और ये डिस्पर्सिव पावर होता है। क्या होता है आपका? डिस्पर्सिव पावर होता है, डिस्पर्सिव पावर जिसको बोलते हैं विक्षेपण क्षमता बोलते हैं। क्या बोलते हैं? विक्षेपण क्षमता बोलते हैं। ओमेगा, विक्षेपण क्षमता को किससे? ओमेगा से। और ये हो गया बैगनी कलर का आवर्धन, और ये हो गया रेड कलर का आवर्धन, और ये हो गया आवर्धन कर रहे हैं, ये आपका अपवर्तनांक है। क्या है? अपवर्तनांक। म्यू भी हो गया बैगनी कलर का अपवर्तनांक, और म्यू हो गया आपका रेड कलर का अपवर्तनांक, और ये हो गया येलो कलर का अपवर्तनांक हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने है, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है। यदि कांच के एक ग्लास के लिए mu equal to four by three, और याद रखना ये करेक्ट भी है कि आ, कांच के लिए, कांच के लिए कितना, तो कांच, एक कांच के लिए फोर बाई थ्री नहीं है, आ, एक आ, आ, कांच के ग्लास के लिए एक्चुअल में होता है वन बाई टू होता है कांच के लिए, लेकिन ये फोर बाई थ्री लिखा। और हवा, हवा में फोकस दूरी एफ ए, और पानी में कितना है बाबू, पानी में कितना है फोर बाई थ्री है, तो एफ ए डब्ल्यू क्या हो जाएगा, तो देखो ऐसे भी सेम ही है दोनों, क्या है आपका सेम है, सेम है, ऐसे भी रेशियो करेंगे तो कैंसिल आउट हो जाएगा। एफ डब्ल्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ ए हो जाएगा। एफ डब्ल्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, एफ ए हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन संबंध प्रकीर्णित प्रकाश की तीव्रता और प्रकाश के तरंग दैर्ध्य के लिए सही है? तो याद रखना है यह है आपका आ, रीले का इक्वेशन है। रीले का कहना था कि प्रकाश, प्रकीर्णित प्रकाश की तीव्रता होगी लेमडा के चतुर्थ घात का व्युत्क्रमानुपाती होता है। चतुर्थ घात वाला देख लो यहां पर है, और व्युत्क्रमानुपाती है I proportional to one upon lambda to the power four. Rayleigh का समीकरण ये है। निम्नलिखित में से कौन इलेक्ट्रॉन पर आवेश के लिए सही है? इलेक्ट्रॉन पर आवेश ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, one point six zero two ten to the power minus sixteen coulomb हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित में कौन सोडियम का कार्यफलन है? ये आपको याद करने वाला क्वेश्चन है। सोडियम के लिए कितना होता है आपका two point seven five, two point seven five electron volt होता है, ये ध्यान रखना है। प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में यथार्थ माध्य शक्ति का व्यंजक होता है। यथार्थ, यथार्थ बोले तो एवरेज, एवरेज कैसे निकालते हैं बाबू? एवरेज निकालते हैं E R M S I R M S cos phi से। E R M S I R M S cos phi से हम लोग निकालते हैं। कॉस फाई क्या होता है? ये पावर फैक्टर होता है, शक्ति गुणांक होता है। अब देखो शक्ति गुणांक आ गया ना, शक्ति गुणांक तो निकालते हैं कॉस फाई से, और दूसरा निकालते हैं आर अपॉन जेड से निकालते हैं। ये शक्ति आर क्या है आपका प्रतिरोध है, जेड है आपका इंपिडेंस है आपका। चलिए नेक्स्ट है आपका 24 नंबर पे आते हैं, एलर परिपथ में कलांतर क्या होता है? एलर पति परिपथ का कलांतर निकालते हैं हम लोग, कलांतर निकालते हैं यहाँ से tan, tan omega L upon R से निकालते हैं, tan omega L upon R से। ओमेगा क्या है आपका कोणीय आवृत्ति, एल हो गया सेल्फ इंडक्टेंस हो गया, आर हो गया resistance, omega L upon R, या फिर ओमेगा एल के जगह पर एक्स एल भी लिखा रख सकता है। ट्रांसफार्मर में परिनमन अनुपात, जिसको ट्रांसफॉर्मेशन रेशियो बोलते हैं, ये सेकेंडरी वोल्टेज और प्राइमरी वोल्टेज का अनुपात होता है। सेकेंडरी वोल्टेज और प्राइमरी वोल्टेज का अनुपात होता है। आरसी का विमीय सूत्र होता है, आरसी होता है टाइम कांस्टेंट। तो देख लो टाइम वाला कौन है, ये देखो टाइम का इनवर्स है, ये, ये तो डायमेंशन लेस हो गया, ये टी माइनस टू हो गया, ये भी नहीं होगा, तो टाइम वाला देख लो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। आते हैं ध्रुवीय प्रबल्य का, ध्रुवीय प्रबल्य का एसआई मात्रक, ध्रुवीय प्रबल्य का एसआई मात्रक होता है एम्पियर मीटर होता है, और क्या होगा एम्पियर मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में चुंबक के विक्षेपण में किया गया कार्य क्या होगा। और ये क्वेश्चन ये पिछले बार पूछा भी, पूछा भी गया क्वेश्चन है, ये होता है W equal to M B one minus cos theta होता है, W equal to M B one minus cos theta होता है। और पृथ्वी के पृष्ठ पर बी का मान होता है, पृथ्वी के पृष्ठ पर बी का मान, और नोट्स में यहाँ पर लिखा हुआ twenty five into ten to the power twenty five से 65 माइक्रो टेस्ला के बीच होता है। अब माइक्रो टेस्ला देख लो, micro means ten to the power minus six, minus six, तो माइनस सिक्स के नजदीक कौन सा है, तो देख लो कि माइनस फाइव वाला नजदीक है, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। लेकिन एक्चुअल में होता कितना है, 25 से 25 माइक्रो टेस्ला के बीच रहेगा। अब है धारावाही कुंडली की विद्युत चुंबकशीलता का आघूर्ण बताना है। आघूर्ण होता है एन आई ए होता है। आघूर्ण क्या होता है बाबू, एन आई, एन क्या है, number of turn, I current हो गया, और ए हो गया आपका, आ, ए हो गया एरिया हो गया, क्या हो गया, एरिया हो गया। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में कौन गैल्वेनोमीटर नियतांक के लिए सही, नियतांक के लिए C upon N A B होता है। सी अपॉन क्या होता है, एन ए बी होता है आपका, आ एक कांस्टेंट का वैल्यू होता है। आदर्श आमीटर, आमीटर कहेगा तो प्रतिरोध शून्य होगा, आमीटर कहेगा तो क्या रहेगा, प्रति, प्रतिरोध शून्य। आदर्श है, आइडियल आमीटर की बात कर रहा। अगर आइडियल वोल्टमीटर बोलेगा तो ऑप्शन नंबर ए वोल्टमीटर आ जाएगा, तो इनफाइनाइट हो जाएगा। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक होता है, चुंबकीय फ्लक्स है वेबर, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वेबर, या, या फिर टेस्ला मीटर स्क्वायर, वेबर या टेस्ला मीटर स्क्वायर भी हम लोग बोलते हैं। लेंज का नियम किसके संरक्षण के लिए सही है, ये देखो ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, बोर्ड में ऐसा क्वेश्चन आते रहता है। लेंज का नियम किससे सर, रिलेटिव है, किरचॉफ का <coughs> किरचॉफ्स का पहला नियम किससे, दूसरा नियम किससे रिलेटेड है? तो लेंज का प्रथम नियम है किससे है? ऊर्जा से रिलेटेड है। किरचॉफ्स का पहला नियम आवेश संरक्षण सिद्धांत से, किरचॉफ्स का दूसरा नियम ये भी आपका ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत से। तो यहाँ पर according to question number 34 option will be C. प्रेरणिक प्रतिघात होता है, प्रेरणिक प्रतिघात जैसे बोला इंडक्टेंस, एक्सएल की वैल्यू कह रहा है तो एक्सएल इक्वल टू हो जाएगा, एक्सएल, एक्सएल इक्वल टू हो जाएगा टू पाई एफ एल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? टू पाई एफ एल या फिर ओमेगा इंटू एल, ओमेगा का वैल्यू टू पाई एफ। अगला क्वेश्चन है सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता कह रहा। सरल सूक्ष्मदर्शी की आवर्धन क्षमता होता है M equal to, M equal to one plus D by F E, M equal to one plus D by क्या होता है? एफ ई होता है। अगला है संपर्कित लेंस की शक्ति होती है, शक्ति, तो ये शक्ति जैसे ही कहेगा तो दोनों को जोड़ देना है, P one plus P two तीन रहेगा तो P one plus P two plus P three हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब कह रहा है यदि म्यू जी का वैल्यू थ्री बाई टू है और म्यू डब्ल्यू का वैल्यू फोर बाई थ्री है तो डब्ल्यू म्यू जी का वैल्यू, देखो मैं बता दे रहा हूँ यहाँ पर कैसे बनाना है इसको। सबसे पहले लाना किसका, सबसे पहले लाना है, देखो म्यू जी वाला ऊपर चला जाएगा, म्यू जी अपॉन क्या लिखेंगे, म्यू डब्ल्यू लिखेंगे, और म्यू जी वाला वैल्यू लिख दो थ्री बाई टू है, क्या है थ्री, म्यू डब्ल्यू वाला इसको उल्टा कर देना है, उल्टा करेंगे तो थ्री ऊपर चला जाएगा और फोर नीचे, ऊपर में नाइन और नीचे में एट आ जाएगा। तो देख लो nine by eight, nine by eight कौन सा ऑप्शन होगा, क्योंकि देखो यहाँ पर है म्यू जी, म्यू जी का वैल्यू थ्री बाई टू रख दिया हमने और इसके बाद रख दिया फोर बाई थ्री, तो थ्री ऊपर चला गया, nine by eight, nine by eight option number क्या हो जाएगा यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कांच के लिए क्रांति कोण होता है, किसके लिए है बाबू? कांच के लिए। कांच के लिए क्रांति कोण का मान कितना होता है? तो ये होता है आपका 42 डिग्री के आसपास होता है। कितना डिग्री हो जाएगा आपका ये? 42 डिग्री के आसपास होता है, ठीक है। अगला है चुंबकीय, विद्युत चुंबकीय तरंग की प्रकृति कैसे होती है? तो विद्युत चुंबकीय तरंग की प्रकृति होती है कैसी? अनुप्रस्थ होती है। कैसी होती है बाबू? अनुप्रस्थ होती है, ये ध्यान रखना है। और अनुप्रस्थ की जानकारी प्राप्त किससे होती है? तो प्रकाश के ध्रुवण से। किससे? ध्रुवण से। अगला है त्रिपास के पदार्थ, त्रिपास पार्श्व का मतलब समझ रहे हो, ये बात कर रहा है प्रिज्म का। किसका? त्रिपार्श्व का मतलब समझ जाना है, त्रिपार्श्व का मतलब समझना यहाँ पर किससे रिलेटेड है ये, इसका मतलब ये रिलेटेड है प्रिज्म से। किससे रिलेटेड है बाबू? प्रिज्म से रिलेटेड है। और प्रिज्म के लिए म्यू इक्वल टू होता है, म्यू इक्वल टू होता है A plus del M by two upon sine A by two. A क्या है यहाँ पर, ए क्या है ये, ये आपका प्रिज्म एंगल है। ये आपका क्या है बाबू? प्रिज्म एंगल है, प्रिज्म, प्रिज्म एंगल है। ये क्या है आपका, ये प्रिज्म एंगल है, प्रिज्म एंगल है, ठीक है। और डेल एम क्या है, तो डेल एम है आपका मिनिमम, न्यूनतम विचलन है। डेल एम क्या है, न्यूनतम विचलन, इसको लिखते हैं मिनिमम डिविएशन। क्या है आपका, मिनिमम डिविएशन है। क्या है आपका ये मिनिमम डिविएशन है, ठीक है। और म्यू क्या है आप लोग जानते हो, ये आपका अपवर्तनांक है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, ठीक। तो आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमने सी पहले ही, सी से ही हमने सॉल्यूशन किया था। अगला है प्रकाशीय परिपथ की लंबाई, ये अपवर्तनांक और पथ की लंबाई का गुणनफल क्या कहलाता है, प्रकाशीय पथ कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए इसका करेक्ट हो जाएगा, mu into T, mu into T लिखते हैं, कभी कभी म्यू इंटू टी भी दे देगा, ये ध्यान में आप लोग को रखनी है। निम्नलिखित में कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? मैंने एक पिछले वीडियो में मैं बता चुका हूं कि विद्युत चुंबकीय तरंग कैसे याद करते हैं, तो उसके लिए हमने बताया था, एक ट्रिक्स बताया था। मैं पुनः बता दे रहा हूं, जो लोग पहले वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो यहां से भी आप हेल्प ले सकते हैं, ठीक है। क्या ट्रिक्स बताया था यहां पर मैं लिख दे रहा हूं ट्रिक्स में, क्या हमने बताया था ट्रिक्स में, ट्रिक्स में हमने बताया था गाय अवीजू, गाय अवीजू इंफ्रा मारे, इससे ये पूरा विद्युत चुंबकीय तरंग के लिए है। सबसे पहला चीज यहां पर ध्यान देना है बाबू, सबसे पहला चीज देखना, गा मीन्स होता है गामा रेज, किसके लिए है ये, गामा रेज के लिए। ए बोले तो एक्स रेज की बात कर रहा है, और आ मतलब होता है अल्ट्रा वायलेट यूवी रेज की बात कर रहा है, और विजु मीन्स विजुअल दृश्य प्रकाश, दृश्य, विजुअल बोले तो दृश्य, इंफ्रा बोले तो इंफ्रारेड अब रक्त प्रकाश बोल रहा है, और मा मीन्स होता है माइक्रोवेव, जिसको बोलते हैं सूक्ष्म तरंग, माइक्रोवेव क्या हो जाएगा यहाँ पर, माइक्रोवेव हो जाएगा या सूक्ष्म तरंग, और रे मतलब होता है रेडियो वेव, रेडियो तरंग, रेडियो तरंग, रेडियो वेव, ठीक है ये। तो ये आपका निम्नलिखित में कौन विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं, अब मिला लो यहाँ पर। अब ऐसा मत करना प्रकाश तरंग भी विद्युत चुंबकीय तरंग में है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। कारण है कि विद्युत चुंबकीय तरंग अनुप्रस्थ होती है, एक्स किरणें भी अनुप्रस्थ, ये भी क्या होती है अनुप्रस्थ नेचर का होगी, और ये भी क्या होती है अनुप्रस्थ नेचर का, और प्रकाश तरंग भी कैसा होती है अनुप्रस्थ नेचर का, अनुप्रस्थ नेचर का होती है। लेकिन ये होता है आपका अनुदैर्ध्य होता है, ये क्या होता है आपका अनुदैर्ध्य होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पारदर्शी माध्यम हीरा के लिए क्रांति कोण का मान, हीरा के लिए, हीरा के लिए सबसे कम होता है आपका 24 पॉइंट Twenty four point four one के आसपास होता है। आते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फोटोन की ऊर्जा बराबर होती है, फोटोन की ऊर्जा E equal to H nu के बराबर होगी। एच क्या है, प्लैंक्स कॉन्स्टेंट, ये न्यू है, N E W nu, nu है, न्यू आवृत्ति को आ, आ, शो करता है, एच न्यू। अगला है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एच के बराबर क्या होता है, तो एच इक्वल टू, ऐसे लिखते हैं म्यू इक्वल टू होता है, क्या होता है म्यू equal to, mu equal to V by H, V by H, तो H equal to mu naught by B, B naught by mu naught हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन ऊंचाई ट्रांसफार्मर, ऊंचाई बोले तो स्टेप अप, स्टेप अप का काम क्या है, वोल्टेज को बढ़ा देना। तब वोल्टेज तभी बढ़ेगा जब सेकेंडरी वाला क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा, किससे ज्यादा रहेगा, प्राइमरी से। अगला है अदिष्ट धारा के लिए प्रेरणिक प्रतिघात, प्रेरणिक प्रतिघात, तो दिष्ट धारा के लिए प्रेरणिक प्रतिघात का मान अब देखो कैसे निकालते हैं, मैं थोड़ा सा मैं बता दूँ आप लोग को। प्रेरणिक प्रतिघात बोला किसके लिए, डीसी के लिए। सबसे पहला चीज है डीसी है, डीसी के लिए क्या हो जाता है बाबू, डीसी के केस में, डीसी के केस में, डीसी के केस में फ्रीक्वेंसी जीरो होता है, ये तो मालूम है। डीसी के केस में फ्रीक्वेंसी जीरो। प्रेरणिक प्रतिघात बोल रहा है, प्रेरणिक प्रतिघात बोले तो एक्स एल का वैल्यू, और एक्स एल होता टू पाई एफ एल होता, ठीक है। एफ का वैल्यू जब जीरो तो ये पूरा का पूरा टर्म क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। 49 क्वेश्चन नंबर पे चलते हैं। धारावाही कुंडली की विद्युत चुंबकीय आघूर्ण का इकाई, ये अभी क्वेश्चन हमने करवाया था, एन आई ए हो जाए, क्या हो जाएगा, M equal to N I A correct हो जाएगा। विद्युत तीव्रता का एस आई मात्रक होता है, तो तीव्रता का एस आई तो फर्स्ट क्वेश्चन था, उसमें भी मैंने बोला था न्यूटन पर कूलम या वोल्ट पर मीटर होता है। निम्नलिखित में धारा घनत्व के लिए कौन सा सही? धारा घनत्व बोले current density J, J equal to I upon A, current per unit cross sectional area of conductor. निम्नलिखित में आ, निम्नलिखित के लिए कौन सही है? तो सही म्यू इक्वल टू मोबिलिटी है, गतिशीलता होती है, वीडी अपॉन ई होता, मॉड ऑफ वीडी। वीडी क्या है? अनुगमन वेग है, अपवाह वेग है, और ई क्या है? विद्युत क्षेत्र तीव्रता है। आते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते, निम्नलिखित में कौन सही है? एक वाट बराबर एक जूल वन, एक joule per second, one joule per second हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की, नीला रंग के लिए कार्बन प्रतिरोध, नीला रंग के लिए कैसे मैंने बताया था यहां पर याद करने के लिए, तो याद करो यहां से वी वी रॉय, ऐसा ट्रिक्स बताया था, बी वी रॉय Great Britain, Great Britain have very good wife, ऐसे करके। B for black, B for brown, R for red, O for orange, Y for yellow, G for green. और कौन सा है? ग्रीन, आ, ब्लू कलर, तो ब्लू यहाँ पर है, तो 0 1 2 3 4 5 एंड 6। तो ये आपका कौन सा कलर हो गया? ब्लू कलर हो गया। ये कौन सा है? ये आपका नीला कलर हो गया। अब ऐसा मसला, ये ब्लैक के लिए है, ये ब्राउन कलर के लिए है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो गया। एम्पियर घंटा किसका मात्रक है? एम्पियर आवर चार्ज का यूनिट है। किसका? चार्ज का। Ampere second, ampere minute, coulomb, stat coulomb, A B coulomb, ये सारे का सारा यूनिट है किसका? आवेश का। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में कौन है, निम्नलिखित में कौन है आपका, निम्नलिखित में कौन है जो लॉरेंज बल के लिए सही है? लॉरेंज बल के लिए याद रख लेना बाबू, और लॉरेंज बल होता है, आ, आ, लॉरेंज बल यहाँ पर देखोगे तो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Correct. F equal to Q E plus V cross B हो जाएगा। निर्वात पर परावैद्युतांक, निर्वात का परावैद्युतांक, ये तो आसान क्वेश्चन है बाबू। क्या eight point eight five ten to the power minus twelve farad per metre, farad per metre, farad per metre को ही हम लोग क्या लिखते हैं? Coulomb square per newton per metre square. विद्युत द्विध्रुव का एसआई मात्रक क्या होता है? ये कूलाम मीटर। विद्युत द्विध्रुव का एसआई मात्रक कूलाम मीटर करेक्ट आंसर है। आते हैं 59 क्वेश्चन, 59 नंबर का आप लोग भी आंसर दिया करेंगे। 59 का आंसर बताओ कौन सा ऑप्शन होगा। कूलाम नियम का सदिश रूप कह रहा, कौन सा रूप? सदिश रूप कह रहा। कूलाम नियम का सदिश रूप कह रहा है। आप देख रहे हो कि सभी में नीचे में क्या है, स्क्वायर वाला, ये क्यू वाला रहेगा तो यहाँ पर वेक्टर आर रहेगा, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। देखो यहाँ पर क्या है बाबू, क्यूब में है और यहाँ वेक्टर आर है, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा सदिश रूप में। अगर स्क्वायर में रहता, अगर, अगर ये वाला रहता तो ये वाला पर यहाँ पर कैप रहता, क्या रहता? कैप रहता। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आते हैं, आप लोग भी आंसर क्या कीजिए। आ, 60 नंबर का आंसर क्या होगा जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताओ। किसी चालक की धारिता होती है, धारिता क्या होता है? C equal to Q by V होता है, C equal to Q by V, option number क्या हो जाएगा? डी सही होगा। अगला है आवेशी चालक की ऊर्जा। चलो आंसर करेंगे आप लोग पहले, आप लोग को भी 2 सेकंड का टाइम दिया जा रहा है, आंसर करिए इसका क्या होगा। आवेशी चालक की ऊर्जा क्या होगी? तो one by two C V square, one by two C V square, B option correct हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका आ, 62 नंबर, यदि धारिता सी वन के एन संधारित्र समांतर क्रम में जोड़ दिया तो तुल्य धारिता क्या होगी? समांतर क्रम की बात कर रहा है तो समांतर क्रम के लिए जल्दी से बताएँ कौन सा ऑप्शन होगा। समांतर क्रम में क्या हो जाएगा, ये तो जुड़ जाता है C one plus C two plus C three plus C four plus ऐसे ऐसे एन तक, तो एन इंटू सी वन हो जाएगा। आप लोग कमेंट कर करके बताना है कि श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे तब क्या हो जाएगा, ये मेरे को बताइए। और श्रेणी क्रम के लिए क्या हो जाएगा, सी अपॉन एन हो जाएगा। चलो वायु के लिए परावैद्युत सामर्थ्य का मान, वायु के लिए परावैद्युत सामर्थ्य का मान हो जाएगा ये आपका, आ, आपका हो जाए ten to the power six तो होगा ही, ten to the power six होगा ही। अब देखना है कि बी या सी, इन दोनों में से कोई एक सही होगा। जल्दी से बताओ कौन सा सही होगा वायु के लिए सामर्थ्य के लिए। तो वायु के लिए सामर्थ्य कितना हो जाएगा आपका, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। आते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा संबंध द्रव्यमान और ऊर्जा के लिए सही है? तो आइंस्टीन साहब का इक्वेशन ध्यान में रखना, E equal to M into C square. Einstein का कहना था कि किसी ऊर्जा से आप द्रव्यमान में बदल सकते हो, किसी ऊर्जा को आप मास में बदल सकते हो, या किसी मास को आप एनर्जी में बदल सकते हो। तो मास को एनर्जी में और एनर्जी को मास में बदल सकते हो। अब कहता आठ है, एट है आपका डेसिमल नंबर है, आपको बदलना है बाइनरी नंबर में है, तो आठ को बदल देना। तो आठ को कैसे बदलोगे बाबू? तो देखो एक तरीका मैं बताता हूँ। एट को बदलना है मेरे को, किसको बदलना है? एट को बदलना, तो एट ऐसे लिख देंगे और टू से डिवाइड करते जाना, बेस से डिवाइड करते जाना। कितने बार में लगेगा ये? ये चार बार यह आपका आ जाएगा, आपका आ जाएगा यहाँ पर जीरो आ जाएगा, और यहाँ दो से लगाएंगे टू बार में लगेगा, यहाँ जीरो आ जाएगा, यहाँ टू से लगाओ तो यहाँ वन और यहाँ पर जीरो। देख लो यहाँ से पहले लिखेंगे वन जीरो जीरो जीरो, देख लो कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है। नैंड गेट का संकेत क्या होता है? तो नैंड गेट बनता किससे बाबू? नैंड गेट आपका बनता है, नैंड गेट बनता and plus and plus not को मिलाने से बनता है। एंड गेट का एंड गेट का ये हो गया आपका संकेत, और नॉट लगाना है तो इसके आगे नॉट लगा दो, ये क्या हो जाएगा आपका नॉट का हो गया, और इधर हो गया एंड का। इन दोनों का सिंबल देखोगे तो यहीं पर बबल्स दे देंगे, ये आपका क्या हो गया नैंड गेट का हो गया। देखते हैं कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आप देखो मिला लो कौन सा ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया आपका? ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखो यहाँ से आप इधर इधर देखो आ, है कि थोड़ा सा ये मिस्टेक है यहाँ पे, आ, ये थोड़ा सा है, इसको मैं हटा दे रहा हूँ, ये वाला यहाँ पर मैं करेक्ट करवा दे रहा हूँ। आप लोग यहाँ पर क्या करा, टी हाफ एवं क्षय नियतांक में क्या संबंध है। टी हाफ बोले तो अर्ध आयु और क्षय नियतांक। टी हाफ होता है, टी हाफ होता है zero point six है nine three one upon lambda. Option number क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट हो जाएगा। टी हाफ क्या है, तो ये आपका क्या है बाबू, ये आपका है, ये आपका अर्ध आयु है। क्या है ये आपका, ये अर्ध आयु, अर्ध आयु, या अर्ध जीवन काल, अर्ध जीवन काल हाफ लाइफ है ये। अगला है इलेक्ट्रॉन निम्नलिखित में से कौन अल्फा कण के लिए सही है? कौन, किसके लिए? अल्फा कण। अल्फा कण किसके बराबर होता है? हीलियम नाभिक के बराबर, और इसका संकेत हम लोग लिखते हैं तो एच ई प्लस प्लस, और इसमें भी दो प्रोटॉन होता है। कितना प्रोटॉन? दो प्रोटॉन। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 69, निम्नलिखित में कौन सा समीकरण सही है? बताओ। ये क्वेश्चन आ, पहले भी मैं करवा चुका हूं और आज भी ये क्वेश्चन मैंने करवाया है। जल्दी से बताइए कौन सा सही है, आप लोग कमेंट करके जल्दी से बताओ फटाफट, निम्नलिखित में कौन सा सही है। अब देखो यूरेनियम है, इसमें से देखो तो आपका देखो 238 है, 234 हुआ है, यहाँ 92 है तो ये आपका 90 हुआ है। अब देखो इसका मतलब एक अल्फा डीके हुआ होगा, अल्फा क्षय हुआ होगा, तभी तो इसमें चार घट गया और इसमें दो घट गया है। इधर देखो तो इधर इधर देखो तो यहाँ पर ये थोरियम बन गया है, यूरेनियम तो यूरेनियम तो बनने वाला है नहीं, ऐसा नहीं कि यूरेनियम टूटेगा तो यूरेनियम ही बनेगा। अब यहाँ पर देख लो, यहाँ पर क्या है, एक अल्फा निकला तो यहाँ ट्वेंटी, थर्टी फोर और यहाँ नाइन्टी हो गया है, टू थर्टी फोर नाइन्टी हो गया यहाँ, ठीक। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ देखो बढ़ गया, ये तो गलत हो गया आपका। ये भी आप देखोगे तो टू थर्टी नाइन यहाँ ये गलत हो गया, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, बी हो जाएगा। और क्यों होगा बी? क्योंकि यहाँ से एक अल्फा डीके हुआ, क्या हुआ यहाँ से एक अल्फा निकला है और ये नाभिकीय, ये आपका रेडियो एक्टिविटी रिएक्शन है। निम्नलिखित लास्ट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में कौन बायो-सावर्ट के नियम का सदिश रूप है? बायो-सावर्ट का नियम हो जाएगा यहाँ से, बायो-सावर्ट हो जाएगा dB equal to mu naught upon four pi I D L cross R cap, I D L cross R cap, R cap हो जाएगा, आर कैप है तो यहाँ आर स्क्वायर, अगर यहाँ पर आर क्यू होता तो यहाँ पर वेक्टर आ जाता, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका, ए करेक्ट हो जाएगा। तो आज, आ, आज के लिए बस इतना ही, सभी को बेस्ट ऑफ लक है। आप लोग है ढंग से तैयारी करते रहिए, ऐसा कभी भी नहीं करना है कि रिजल्ट के रिजल्ट आए तो आपको अफसोस हो। आपको ये नहीं करना कि रिजल्ट आने के बाद ये कहने का मौका नहीं मिले कि काश थोड़ा सा और मेहनत कर लिया होता तो मेरा और मार्क्स आ जाता। वो कहने से बेहतर है कि आप अभी ही ढंग से तैयारी कर लें। अभी से भी आप लोग है, आप लोग की तैयारी मैं जानता हूँ कि बहुत बेहतरीन चल रही है, बस है कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अभी के समय में नया चीज़ बिल्कुल नहीं पढ़ें, जो आप पढ़े हुए हैं उसका प्रैक्टिस करें। जो भी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है बाबू उसका प्रैक्टिस आप लोग है आंसर उसका लिख करके, जैसे आप लोग आंसर वगैरह समझ लेते हो, याद कर लेते हो, कंसेप्ट वगैरह समझ लिए तो आप उसको लिखें। कोई भी क्वेश्चन है उसका आंसर आप लोग लिखा करें। और आपको है कि अगले वीडियो में मैं शॉर्ट क्वेश्चन या लॉन्ग क्वेश्चन कराने का भरपूर प्रयास करूंगा। तो ये था आपका ऑब्जेक्टिव का सीरीज था, काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। ज़रूर है कि आप लोग के एग्जाम में यहाँ से फ़ायदा देखने को मिलेगा। तब तक सभी को, आ, सभी को बेस्ट ऑफ लक है। चलिए।